नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का एक बार फिट से हमारे इस पाबरफुल मोटिवेशन यूटूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको चारक के नीती के अमसार बताएंगे के अमीर बनना है तो आधी रात में ये काम जरूर करना चाहिए दोस्तों कौन से ऐसे खाص काम है जिनको आधी रात में करने से बेक्ती बहुत जल्दी सफलता प्राक्ट कर लेता है और भाएक अमीर बेक्ती बन जाता है दोस्तो अगर आपको जिन्दगी में बहुत सारे पैसे चाहिए अगर आप जिन्दगी में अमीर बनना चाहते हैं तो आपको यह काम आधी रात में जरूर करना चाहिए अगर आप यह काम आधी रात में करते हैं तो आप बहुत पैसे बले इंसान बन जाओगे यदि आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं और बहुत सारा धन कमाना चाहते हैं तो आपको रोजाना सुबह उठकर लच्मी जी की पूजा अबस्य करनी चाहिए दोस्तो अभी कमेंट बाक्स में जैमा लच्मी लिखना बिल्कुल भी मत बूलना दोस्तो नमबर एक है प्रेम करने के इच्चो प्रेम संबंध आपको कभी भी आधी रात में नहीं बनाना चाहिए अगर आप काम बासना रखते हैं आधी रात में तो आप कभी भी पैसे ब बात है आपके यहां लच्मी का बास होगा प्रेम संबंध बनाने का सही समय रात के दो बजकर तीस मिनट तक ही मना गया है इसके बाद का समय पूजा पाठ का मना जाता है और यदि आप ऐसे समय में संबंध मनाते हो तो आपको भयंकर से भयंकर परड़ाम जिलने पड़ सक सकता है यहां तक कि आपसे देवी लच्मी और रूठ सकती है इसलिए आपको कभी भी साम को या फिर रात के दो बजकर तीस मिनट के बाद संबंध नहीं बनाना चाहिए यहां दोनों समय बहुत ही पवित्र होते हैं यहां समय उजा पाठ के लिए होते हैं इसलिए दोस्तो आप ऐसा करने से हमेसा बचिए और दोस्तों नमबर दो है अपने हाथ मुँ धोना चाहिए अगर आप सोने से पहले अपने हाथ मुँ धोते हैं तो अच्छी बात है अगर आप अपने हाथ पैर रात में सोने से पहले धोते हैं तो आपके पास लच्मी का बास होगा हाथ प रात में सही काम करते हैं और अपने पैर धोते हैं तो आपके पास बहुत सारा पैसा आ सकता है और आप अमीर बन सकते हैं इसलिए आप रात में अपने हाथों और पैरों को जरूर धोएं और दोस्तों नमबर तीन है सोने से पहले दूध पीना चाहिए रात में आपको सोने से पहले दूध जरूर पीना चाहिए अगर आप रात में सोने से पहले दूध पीते हैं तो आपका सरीर अच्छा रहता है दूध पीने से आपकी ज्यान सक्ति बढ़ती है और आप रात में सोने से पहले दूध पीते हो तो आपके पास धन की ब्रद्ध होगी आपके पास ज्या के समय किसी भी परिष्टित में किसी इस्त्री का अपमान नहीं करना चाहिए घर के अंदर हो यह बाहर इस्त्रियों से हमेशा सही ढंक से बेबाहर करना चाहिए इस्त्रियों का अपमान करना पाप माना जाता है और जो लोग यह पाप करती ही बाह कभी सूखी नहीं रह पाते और ऐसे लोग बहुत जल्दी तबाहो बर्बाद हो जाती है तो दोस्तो आज का वीडियो बस यहीं तक था हम आसा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कमेंट सेर करना बिलकुर भी मत बोलना तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे किसे ऐसे ही ग्यान बर्धक और नालिजबल वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहें जैभारत